Hello friends, welcome to my YouTube channel. और आज के इस वीडियो में हम engineering material स्टार्ट करने वाले हैं। engineering material में हमें तीन यूनिट पढ़नी है। फर्स्ट है Portland cement, फिर हमें पढ़ना है लुब्रिकेंट्स, फिर हमें पढ़ना है ग्लास। तो इस वीडियो में हम पूरी तरह से Portland cement को फिनिश करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि एग्जाम टाइम में थोड़ा हेक्टिक हो जाता है अलग-अलग वीडियो से पढ़ना। तो ये मेरा एक अटैम्प्ट है, कोशिश है कि एक टॉपिक को एक वीडियो में अच्छी तरह से समझा जाए। तो अगर ये आपको अच्छा लगे और आपको ऐसे ही दूसरे टॉपिक्स भी चाहिए एक ही वीडियो के अंदर, तो प्लीज़ कमेंट करके बता दीजिए। तो Portland cement के अंदर हमें क्या पढ़ना है, introduction of cement, cement है क्या, क्लासिफिकेशन ऑफ सीमेंट, कितने टाइप के सीमेंट अवेलेबल हैं, फिर हमें पढ़ना है Portland cement. तो जितने भी टाइप के सीमेंट अवेलेबल है उनमें से हमें ओनली फॉर Portland cement के बारे में ही डिस्कस करना है। Portland cement के अंदर हम क्या देखेंगे, डेफिनेशन कि Portland cement कहते किसे हैं। फिर हम पढ़ेंगे chemistry of Portland cement, क्या क्या कंपोनेंट्स हैं Portland cement के अंदर, फंक्शन ऑफ ईच कंपोनेंट, हर एक कंपोनेंट किस तरह से Portland cement की क्वालिटी को इफेक्ट करता है, ये हमें पढ़ना है। फिर हमें पढ़ना है manufacturing process, किस तरह से Portland cement को बनाया जाता है, ये भी हमें डिस्कस करना है। फिर हमें डिस्कस करना है development of strength of cement in presence of various components. तो वेरियस कंपोनेंट किस तरह से इफेक्ट करते हैं स्ट्रेंथ को, ठीक है। फिर एट लास्ट हमें क्या देखना है, setting and hardening of Portland cement. Portland cement किस तरह से सेट और हार्ड होते हैं, ये हमें डिस्कस करना है, ठीक है। फिर आ, इन सभी में से इम्पोर्टेंट टॉपिक कौन है, manufacturing process और setting and hardening of Portland cement. Exam point of view से मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन सीधे ही पूछ सकते हैं, what is the manufacturing process of Portland cement, what is the setting and hardening process in Portland cement, ठीक है। तो ये दोनों टॉपिक मेरे हिसाब से इंपॉर्टेंट है। बाकी हम सब कुछ अच्छे से स्वीट एंड शॉर्ट तरीके से डिस्कस करने वाले हैं और अच्छी तरह से कोशिश करेंगे कि क्लियर हो जाए, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो Portland cement का इंट्रोडक्शन देख लेते हैं। What is Portland cement? Cement is a grey powder which has adhering properties. तो सीमेंट क्या है, एक ग्रे पाउडर है जिसके अंदर एडहेरिंग प्रॉपर्टीज होती है। एडहेरिंग प्रॉपर्टीज मीन्स जोड़ने की क्षमता, चिपकने की क्षमता, आप और भी समझ सकते हैं, ठीक है। And on mixing with water it form a paste which able to bind building materials like bricks and stone etcetera, ठीक है। तो अगर इस ग्रे पाउडर को वाटर के साथ मिक्स कर दिया जाए तो इसके अंदर क्या क्वालिटी आ जाती है मटेरियल्स को बाइंड करने की, बिल्डिंग मटेरियल्स को बाइंड करने की। बिल्डिंग मटेरियल्स मीन्स ब्रिक हो गया, सैंड हो गया एक्सेट्रा, ठीक है। इन सबको बाइंड करने की क्वालिटी आ जाती है। समझ में आया? तो सीमेंट क्या है, ग्रे पाउडर है जिसके अंदर एडहेरिंग प्रॉपर्टीज होती है और वाटर के साथ मिक्स करने पर इसके अंदर क्या आ जाता है, क्वालिटी आ जाती है बिल्डिंग मटेरियल्स को बाइंड करने की। अब हम पढ़ हम पढ़ लेते हैं क्लासिफिकेशन। क्लासिफिकेशन कितने टाइप के सीमेंट अवेलेबल है, तो there are four type of cement, चार टाइप के सीमेंट अवेलेबल है। फर्स्ट है नेचुरल सीमेंट, फिर ये पोजोलैन सीमेंट, फिर थर्ड है स्लैग सीमेंट एंड फोर्थ है Portland cement. तो हमें ओनली फॉर Portland cement के अंदर ही इंटरेस्ट है, हम ओनली फॉर Portland cement के बारे में ही पढ़ना चाहते हैं।
तो डिस्कस कर लेते हैं Portland cement. Portland cement होता क्या है, क्या स्पेशलिटी है Portland cement के अंदर और इसी को हम क्यों पढ़ रहे हैं। तो चलिए बात कर लेते हैं Portland cement के बारे में। It consist lime, alumina and Fe. तो इसके अंदर तीन मेन कंपोनेंट क्या होते हैं, लाइम, एल्यूमिना और Fe. It is most valuable and used for construction work. तो मोस्ट वैल्यूएबल है, ज़्यादा यूज़ होने वाला सीमेंट है और कंस्ट्रक्शन वर्क के अंदर इसको यूज़ किया जाता है। इट इज़ हाइड्रोलिक सीमेंट, ये एक हाइड्रोलिक सीमेंट है। अब बात ये आ गई कि हाइड्रोलिक सीमेंट क्या होता है, तो इस टॉपिक के बाद अगला टॉपिक वही है, हाइड्रोलिक सीमेंट किसे कहते हैं। फिर आप अभी आपको क्या याद रखना है कि Portland cement के अंदर तीन मेन कंपोनेंट होते हैं, एल्यूमिना, लाइम एंड एफी। और ज़्यादातर यूज़ होने वाला सीमेंट कौन सा है, Portland cement है। और ये क्या है, हाइड्रोलिक सीमेंट है। हाइड्रोलिक सीमेंट किसे कहते हैं, जस्ट हम इसके बाद डिस्कस करने वाले हैं। Portland cement is known as magic powder, इसको मैजिक पाउडर भी कहा जाता है। Portland cement is prepared by mixing lime and clay in proper proportion and it's and this mixture is heated at 1400 to 1500 degree Celsius. The product is powder. तो क्या कह रहे हैं कि लाइम एंड क्ले को प्रॉपर प्रोपोर्शन में मिलाते हैं, फिर जो भी मिक्सचर मिलता है उसको 1400 टू 1500 डिग्री सेल्सियस पे हम हीट करते हैं, फिर जो भी प्रोडक्ट हमें मिलता है उसको हम पाउडर में कन्वर्ट कर देते हैं। तो इस तरह से Portland cement तैयार होता है। Portland cement is discovered in 1824 by Joseph Aspdin. The name is given because of properties resemble to Portland stone. तो इस सीमेंट का नाम पोर्टलैंड स्टोन की क्वालिटी के अकॉर्डिंग पड़ा है कि इसकी जो क्वालिटी से वो पोर्टलैंड पोर्टलैंड स्टोन की क्वालिटी से मिलती थी, इसलिए इसका नाम Portland cement रख दिया गया। अब हम देख लेते हैं हाइड्रोलिक और नॉन हाइड्रोलिक सीमेंट क्या होते हैं। Hydraulic cement, these are most widely used and capable for setting and hardening under water, example Portland cement. तो हाइड्रोलिक सीमेंट क्या होते हैं, ऐसे सीमेंट जो वाटर के अंदर भी सेट होने की क्वालिटी रखते हैं, ऐसे सीमेंट को हम क्या बोलेंगे, hydraulic cement. I am sorry, यहाँ पे आपको थोड़ा क्लियर नहीं दिख रहा होगा क्योंकि नोट्स पुराने हैं तो उनकी इंक थोड़ी बहुत फैल गई है, तो इस वजह से आपको थोड़ी विजिबिलिटी में प्रॉब्लम हो सकती है, लेकिन मैं इसको अच्छे से डिस्क्राइब कर रहा हूँ तो आप अच्छे से सुनिए, आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो हाइड्रोलिक सीमेंट क्या है, ऐसे सीमेंट जो वाटर के अंदर सेट होने की क्वालिटी रखते हैं। तो ऐसे सीमेंट जब हम वाटर के ऊपर ब्रिज बनाते हैं तो उनकी जो पिलर्स हमें वाटर के अंदर लगाने पड़ते हैं, तो इस टाइप के ही सीमेंट का यूज़ होता है क्योंकि ये वाटर के अंदर सेट होने की क्वालिटी रखते हैं। अब इसका उल्टा क्या हो जाएगा, नॉन हाइड्रोलिक सीमेंट, ऐसे सीमेंट जो वाटर के अंदर सेट होने की क्वालिटी नहीं रखते हैं, only for in presence of air ही ये सेट हो सकते हैं, ठीक है। और ऐसे सीमेंट का एग्जाम्पल क्या है, ऑर्डिनरी सीमेंट, जो भी रेगुलर सीमेंट है, ऑर्डिनरी सीमेंट है, वो क्या होते हैं, नॉन हाइड्रोलिक सीमेंट होते हैं।
Chemistry of Portland cement, तो Portland cement के अंदर क्या-क्या कंपोनेंट्स हैं, कितने मात्रा में वो कंपोनेंट्स हैं, वो हम देख लेते हैं। फिर हम क्या देखेंगे कि हर एक कंपोनेंट किस तरह से इफेक्ट करता है Portland cement की क्वालिटी को। तो इसके अंदर फर्स्ट है लाइम। लाइम कितना है, 60 टू 69%। सेकंड है सिलिका, सिलिका कितना है, 17 टू 25%। फोर थर्ड है एल्यूमिना, एल्यूमिना कितना है, 3 टू 8% है। फिर है आयरन ऑक्साइड 2 टू 4%। फिर है मैग्नीशियम ऑक्साइड 1 टू 5%। फिर सल्फर ट्राइऑक्साइड 1 टू 3% है। फिर है सोडियम ऑक्साइड, फिर है पोटेशियम ऑक्साइड, ठीक है, दोनों, अ, 0.3 टू 1.5% है। तो 2 मार्क्स के क्वेश्चन में ये पूछ सकते हैं कि व्हाट इज द chemistry और what is the component available in the Portland cement, ठीक है। तो आपको एक तरह से इनको याद कर लेना है कि 8 कंपोनेंट हैं और कौन कितना परसेंट में अवेलेबल है। अब हमें डिस्कस करना है फंक्शंस ऑफ ईच कंपोनेंट। तो हर कंपोनेंट किस तरह से सीमेंट की क्वालिटी को इफेक्ट करता है। तो फर्स्ट है लाइम। लाइम क्या करता है, it make the cement expand and disintegrated. The excess of और lesser amount of lime reduce the strength of cement, ठीक है। टॉश the proper proportion should be added in cement. तो क्या कहा जा रहा है कि लाइम क्या करता है, सीमेंट के अंदर एक्सपेंड होने की क्वालिटी को बढ़ा देता है। आपको पता है जब भी हम सीमेंट का यूज़ करते हैं तो वो एक्सपेंड होकर अच्छी तरह से फैल कर फिर, अ, मटेरियल्स को बाइंड करने की कोशिश करता है। तो सीमेंट को एक्सपेंड कर, करने की जो क्वालिटी होती है वो लाइम से मिलती है, और एक्सपेंड होने की वजह से मा-, setting के बाद और hardening के बाद इनमें ब्रेक्स नहीं आए। ये भी किसकी, आ, किसकी जिम्मेदारी होती है, लाइम की जिम्मेदारी होती है। तो समझ में आया, लाइम क्या करता है, उसके अंदर एक्सपेंड, एक्सपेंड होने की क्वालिटी को बढ़ा देता है, फिर उसके डिसइंटीग्रेट, ठीक है, डिसइंटीग्रेट मतलब आफ्टर setting उसके अंदर ब्रेक ना पड़े, इसका भी ख्याल को रखता है, लाइम रखता है। लेकिन अगर लाइम को ज़्यादा डाल दिया जाए या फिर कम डाल दिया जाए, दोनों कंडीशन में ये सीमेंट की स्ट्रेंथ को कम कर सकता है। तो एकदम प्रॉपर प्रोपोर्शन में ही लाइम को डालना चाहिए। सेकंड कंपोनेंट क्या था, सिलिका। सिलिका क्या करता है, it impart strength of cement, तो सीमेंट की स्ट्रेंथ को बढ़ाता है। <clears throat> थर्ड है alumina, it make the cement quick setting, however excess of A L O three is caused weakness. तो ये क्या करता है, सीमेंट को क्विक सेट होने की क्वालिटी प्रोवाइड करता है, यानी फटाफट वो सेट होना शुरू कर दे। सी एस ओ फोर क्या करता है, जिप्सम, ठीक है, gypsum is use to retard the setting action of the cement. तो ये सीमेंट की जो setting एक्शन है उसको थोड़ा डिले करने की कोशिश करता है। अब यहाँ पे हम थोड़ा कंफ्यूज हो गए होंगे क्योंकि हमने पढ़ा कि एल्यूमिना setting टाइम को जल्दी करने की कोशिश करता है, यानी कि setting फटाफट करने की कोशिश करता है, लेकिन जिप्सम क्या करता है, उस setting को, अ, थोड़ा डिले करने की कोशिश करता है। तो अब यहाँ पे कहने का मतलब ये है ना कि ज़्यादा लेट भी नहीं होना चाहिए, setting फटाफट स्टार्ट हो जा-, हो जानी चाहिए, इसलिए हम एल्यूमिना यूज़ कर रहे हैं। और जिप्सम की यूज़ कर रहे हैं क्योंकि फटाफट भी setting नहीं होनी चाहिए, क्योंकि अगर जल्दी setting हो जाएगी तो इसकी स्ट्रेंथ पर, अ, प्रभाव पड़ेगा, ठीक है। जिप्सम क्यों ऐड करते हैं, डिले क्यों करना चाहते हैं हम, ये हम आगे डिस्कस करने वाले हैं। तो अभी के लिए आप ये समझिए कि हम ज़्यादा देर नहीं करना चाहते हैं setting के अंदर, इसलिए हम एल्यूमिना का यूज़ कर रहे हैं, और हम ज़्यादा जल्दी भी setting नहीं होने देना चाहते हैं, इसलिए हम जिप्सम का यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। फिर हम, आ, देखते हैं आयरन ऑक्साइड क्या करता है। इट गिव कलर, स्ट्रेंथ और हार्डनेस टू द सीमेंट। तो ये कलर प्रोवाइड करवाता है, स्ट्रेंथ और हार्डनेस प्रोवाइड करवाता है। Sulphur trioxide it impart soundness to the cement. तो ये साउंडनेस यानी कि जो भी हम बोलते हैं वो इको ना हो, इसकी क्वालिटी का ख्याल कौन रखता है? Sulphur trioxide. Alkalis oxide, excess of alkalis cues the cement effervescence. तो ज़्यादा अमाउंट ऑफ एल्कलीज सीमेंट की एफिशिएंसी को इफेक्ट करता है, ठीक है। तो समझ में आया आपको लाइम क्या करता है? लाइम एक्सपेंड होने की क्वालिटी प्रोवाइड करवाता है और साथ ही आफ्टर setting यो टूटे ना हो, उसके अंदर ब्रेक ना हो, इसकी भी क्वालिटी का ख्याल कौन रखता है? लाइम रखता है। सिलिका क्या करती है? स्ट्रेंथ को बढ़ाने की कोशिश करती है। एल्यूमिना क्या करता है? setting टाइम को फटाफट शुरू करने की कोशिश करती है। और जिप्सम क्या करता है? setting टाइम को थोड़ा रोकने की कोशिश करता है। तो हम, हमने समझ लिया कि दोनों में क्या डिफरेंस है, ठीक है। और आयरन ऑक्साइड क्या करता है? कलर, हार्डनेस और स्ट्रेंथ प्रोवाइड करवाता है। सल्फर ट्राइऑक्साइड क्या करता है? साउंडनेस यानी कि इको ना हो, इसकी, इसका ख्याल रखता है। और एल्कलाइज, तो हम बस ये बात कर रहे हैं कि एल्कलाइज ज़्यादा होंगे तो सीमेंट की जो एफिशिएंसी है वो कम हो जाएगी, ठीक है। तो अब हम बात कर लेते हैं manufacturing प्रोसेस की, किस तरह से मैन्युफैक्चर किया जाता है Portland cement को। The principal raw material of cement, तो, अ, रॉ मटेरियल दो टाइप के होते हैं, वो हम देख लेते हैं। फर्स्ट है कलकेरियस मटेरियल, तो these are the main source of lime. तो ऐसे मटेरियल जो, अ, लाइम कंटेन करते हो उनको हम क्या बोलेंगे? कलकेरियस मटेरियल। तो कलकेरियस मटेरियल के एग्जाम्पल क्या है? लाइमस्टोन, चॉल्क, कैल्काइट और शेल, ठीक है। आर्जिलेरियस मटेरियल क्या है? ऐसे मटेरियल जो आर्जिलेरियस मटेरियल, अ, के मेन सोर्स हों उन्हें हम बोलेंगे आर्जिलेरियस मटेरियल। इनके अंदर क्या है? क्ले है, सैंड है, मार्ल है, स्लेट है, ब्लास्ट फर्नेस है, एक्सेट्रा। फिर है पाउडर्ड कोल और फ्यूल ऑयल। तो हमें हीटिंग के लिए कुछ फ्यूल चाहिए होगा तो वो भी हमारा रॉ मटेरियल है। फिर है जिप्सम, जिप्सम भी हमारा रॉ मटेरियल है। manufacturing प्रोसेस के हर एक स्टेप को अच्छे से समझने के लिए सबसे पहले हमें ये डायग्राम समझना पड़ेगा। इस डायग्राम में क्या है, Rotatory kiln for cement manufacture. तो सीमेंट को मैन्युफैक्चर करने के लिए जो मैकेनिज्म हम अपनाते हैं वो क्या है, रोटेटरी क्लीन। अब रोटेटरी क्लीन के वेरियस पार्ट्स हैं, तो हमें बस एक बार अच्छे से इसको समझ लेना है, बहुत ईजी है ये। तो इसके हेल्प से हम जो प्रोसेस है उसको अच्छे से याद रख पाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे क्या है, फ्यूल है, कोल हो सकता है या फिर और अदर टाइप के फ्यूल हो सकते हैं। फिर ये ब्लोअर की हेल्प से यहाँ पे हम हीट प्रोड्यूस कर रहे हैं। ब्लोअर मतलब हॉट एयर प्रोड्यूस करेंगे तो ये क्या होगा, फ्यूल बर्न होने लग जाएगा और ये हीट प्रोड्यूस करने लग जाएगा। इस पार्ट को हम क्या कहते हैं, रोटेटरी क्लीन। रोटेटरी क्लीन क्या होता है, एक सिलेंडर नुमा संरचना होती है और जिसके अंदर ईंटों की परत होती है, ठीक है। तो रोटेटरी क्लीन में हम इधर से हीट डालेंगे और इधर से हमारी जो स्लरी है वो डालेंगे। स्लरी क्या है, रॉ मटेरियल का मिक्सचर है, ठीक है। हमने आर्जिलेरियस मटेरियल और कलकेरियस मटेरियल को अच्छे से ग्राइंड करा, मिक्स करा, फिर इसको पैक किया था। अब हम इसको डाल रहे हैं हम रोटेटरी क्लीन के अंदर, ताकि क्योंकि हमें सीमेंट को बनाना है। तो रोटेटरी क्लीन के अंदर तीन जोन होते हैं, एक होता है सबसे कम गर्म, एक होता है मीडियम गर्म और एक होता है सबसे ज़्यादा गर्म। तो सबसे कम, कम गर्म जो होता है उसको बोलते हैं ड्राइंग जोन, फिर मीडियम वाले को बोलते हैं कैल्कनिंग जोन और लास्ट वाले को हम बोलते हैं बर्निंग जोन। तो सबका टेम्परेचर अलग-अलग होता है। तो ये जो हमारी स्लरी है हर एक जोन से गुजरती है और 1400 टू 1500 डिग्री सेल्सियस तक ये गर्म होती है। और इसके नीचे ये क्या लगा होता है, रोटेटर लगा होता है, जिसकी हेल्प से रोटेटरी क्लीन, अ, रोटेट होती रहती है, ठीक है। धीरे धीरे स्पीड से रोटेट होती रहती है ताकि अच्छी तरह से पूरा मिक्सचर हीट हो जाए। फिर जो भी हमारा हीट, हीट होने के बाद प्रोडक्ट बनता है, मिक्सचर बनता है, उसको हम यहाँ पे, अ, इकट्ठा कर लेते हैं। इसको हम क्या बोलते हैं, जो भी हीट होने के बाद प्रोडक्ट बनता है उसको हम बोलेंगे क्लिंकर, और इसको हम इकट्ठा कर लेते हैं। फिर यहाँ से जो गर्म हवा होती है उसके यहाँ से निकाल दिया जाता है। अब ये क्या है, चिमनी है, ये जो हॉट एयर यहाँ से प्रोड्यूस होगी, हीट होगी, वो है हॉट एयर प्रोड्यूस करेगी। यहाँ पे एग्जॉस्ट फैन होता है जो इस हॉट एयर को खींचता है, फिर इसको चिमनी की हेल्प से बाहर एटमॉस्फेयर में रिलीज कर देता है। तो ये पूरा जो स्ट्रक्चर है ये क्या है, रोटेटरी क्लीन का है। किस लिए है, सीमेंट को मैन्युफैक्चर करने के लिए है। ओके, तो आपको ये समझ में आ गया। तो प्रोसेस अब तो चुटकियों का काम है, ठीक है। आपको याद करने की भी कोई ज़रूरत नहीं है, आप समझ लो, एग्जाम में आप लिख देना। तो अब हम हर एक स्टेप को अच्छे से समझ लेते हैं, ठीक है। तो manufacturing process के अंदर हमने देख लिया था कि दो तरह के रॉ मटेरियल होते हैं, कलकेरियस मटेरियल और आर्जिलेरियस मटेरियल। तो कलकेरियस मटेरियल क्या होते हैं, जो लाइम कंजिस्ट करते हैं, और आर्जिलेरियस मटेरियल क्या कर, होते हैं, जो आर्जिलेरियस मटेरियल, आ, स्टोर करते हैं, ठीक है। अब इन दोनों के बाद हमारा जो फ्यूल है वो है, और उसके बाद जिप्सम, ये सारे क्या है, रॉ मटेरियल हैं। अब manufacturing प्रोसेस के अंदर चार स्टेप हैं। चार स्टेप में पहला कौन है, मिक्सिंग, फिर है बर्निंग, फिर है ग्राइंडिंग, फिर है पैकिंग। नाम से ही समझ में आ रहा है, मिक्स कर देंगे, फिर उसको बर्न कर देंगे रोटेटरी क्लीन के अंदर, फिर जो भी प्रोडक्ट बनेगा उसको हम ग्राइंड कर देंगे, फिर उसको हम क्या कर देंगे, पैक कर देंगे। तो इसी को हम थोड़ा ईजीली समझने की कोशिश करते हैं, थोड़ा एक्स-, एक्सप्लेन करने की कोशिश करता हूँ मैं, ताकि एग्जाम में आपके पास कुछ मटेरियल हो कि आप लिख पाएँ, ठीक है। मिक्सिंग दो टाइप से होती है, ड्राई प्रोसेस और वेट प्रोसेस। आपकी मर्जी है आप कौन से प्रोसेस से मिक्सिंग करना चाहते हैं, ठीक है। तो ड्राई प्रोसेस के अंदर क्या होता है, कलकेरियस मटेरियल और आर्जिलेरियस मटेरियल को क्रश्ड कर लिया जाता है एंड पाउडर बना लिया जाता है सेपरेटली, ठीक है। तो उनको कलकेरियस मटेरियल और आर्जिलेरियस मटेरियल को सेपरेटली, अ, क्रश कर लिया जाता है, पाउडर बना लिया जाता है। फिर इस mixing is done in gyratory crusher, the powder material are mixed in proper proportion. तो जो भी, अ, कलकेरियस मटेरियल और आर्जिलेरियस मटेरियल को हमने सेपरेटली पाउडर बनाया था, उनको, उनका जो प्रॉपर प्रोपोर्शन है वो हम मिक्स कर लेते हैं। इसी को हम क्या बोलते हैं, रॉ मिक्स, ठीक है। एंड इस रॉ मिक्स को हम सोइल्स के अंदर पैक कर लेते हैं ताकि हमें जब भी सीमेंट बनाना होगा उसको हम डायरेक्टली यूज़ कर पाएँ। वेट प्रोसेस के अंदर क्या होता है, the calcareous material are crushed and powder. Calcareous material को हम क्रश कर लेते हैं, पाउडर बना लेते हैं उसका, फिर स्टोर सेपरेटली इन सॉइल, उसको सोइल्स के अंदर पैकेट्स के अंदर स्टोर कर लेते हैं। अब आर्जिलेरियस मटेरियल में क्या, क्या, अब आर्जिलेरियस मटेरियल को हम क्या करते हैं, मिक्स्ड विथ वाटर, वो वाटर एंड वॉश मिल्स। तो इसमें हम वाटर मिला के इसको अच्छी तरह से, आ, वेट कर लेते हैं, पूरी तरह से इसका पेस्ट बना लेते हैं। अब जो कलकेरियस मटेरियल का जो ड्राई मिक्स था उसको हम क्या करते हैं, इस, आ, जो पेस्ट बना है उसके अंदर मिला देते हैं। फिर मिलाने के बाद here a paste form called slurry, इसको हम क्या बोलेंगे, स्लरी, ठीक है, कंटेनिंग 40% ऑफ वाटर। तो इस स्लरी के अंदर 40% ऑफ वाटर होता है। तो समझ में आया ना, दो तरह की मिक्स, मिक्सिंग है। ड्राई मिक्सिंग में क्या किया, कलकेरियस और आर्जिलेरियस दोनों टाइप के जो रॉ मटेरियल थे उनको हमने सेपरेटली क्रश कर लिया, पाउडर बना लिया, फिर उनके प्रॉपर प्रोपोर्शन मिला दिए और उनको पैक कर लिया, उसको हमने क्या बोला, रॉ मिक्स। फिर हमने वेट प्रोसेस में क्या किया, कलकेरियस मटेरियल और कलकेरियस मटेरियल को हमने सेपरेटली पाउडर बना लिया, आर्जिलेरियस मटेरियल में हमने वाटर मिला दिया और उसका पेस्ट बना लिया। फिर उसके अंदर हमने प्रॉपर प्रोपोर्शन में कलकेरियस, अ, रॉ मटेरियल को डाला, फिर उस अच्छे से मिक्स कर दिया। तो ये जो बना है रो, उसको क्या बोलेंगे, स्लरी, ठीक है। तो आपने डायग्राम में भी देखा था कि हमने स्लरी को क्लिंकर में डाला था। अब बात आती है कि दोनों के बीच में डिफरेंस क्या है ड्राई और वेट प्रोसेस के अंदर। इट इज़ कॉस्टली, तो ड्राई प्रोसेस क्या है, कॉस्टली है, क्योंकि दोनों को सेपरेटली हमने क्रश किया, फिर पाउडर बनाया, फिर मिक्स किया। और वेट के अंदर क्या है, एक को हमने सेपरेटली मिक्स किया और एक का तो हमने पेस्ट बना के सीधे उसके अंदर मिक्स कर दिया, तो ये थोड़ा चीपर है। इट इज़ स्लो प्रोसेस, थोड़ा धीमा प्रोसेस है, और ये क्या है, फास्ट प्रोसेस है। Cement produce of poor quality, poor quality का सीमेंट प्रोड्यूस होता है क्योंकि मिक्सिंग अच्छे से नहीं होती है ना, क्योंकि वेट के अंदर मिक्सिंग अच्छे से होती है, इसलिए ये क्या करता है, produce good quality of cement, तो ये अच्छी क्वालिटी का सीमेंट प्रोड्यूस होता है वेट प्रोसेस के हेल्प से। The production rate is low, production rate low है और इस प्रोडक्शन रेट लो है और इसकी जो प्रोडक्शन रेट है वो हाई है, अच्छी है, ठीक है। स्मॉल क्लीन्स आर सफिशिएंट और longer kiln should be used. तो जो क्लीन्स हैं, अगर हम ड्राई प्रोसेस वाले मिक्सचर को यूज़ करते हैं तो क्लीन्स का जो साइज़ है वो छोटा होगा तो भी कोई दिक्कत नहीं आएगी, क्योंकि उसमें उसको बर्न आसानी से किया जा सकता है। लेकिन वेट प्रोसेस की अगर हेल्प से हमने स्लरी बनाई है तो उसके अंदर फोर्टी परसेंट ऑफ वाटर भी होता है, तो हमें बड़े क्लिंकर्स की आवश्यकता होगी। क्लिंकर समझ में आया ना, सिलेंडर नुमा जो संरचना होती है उनको क्या बोलते हैं हम, क्लिंकर बोलते हैं। This process is not suitable for when raw material contain moisture. अगर रॉ मटेरियल में मॉइस्चर होगा तो ये प्रोसेस यूज़ नहीं कर पाएंगे हम, ड्राई प्रोसेस को यूज़ नहीं कर पाएंगे, और वेट प्रोसेस को तो हम कभी भी यूज़ कर सकते हैं, चाहे वो वेट हो, ठीक है, चाहे उसके अंदर वाटर हो या मॉइस्चर हो, तो हम उसको यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो ये अभी तक हमने क्या पढ़ा, फर्स्ट स्टेप पढ़ा था मिक्सिंग, किस तरह से मिक्स करें रॉ मटेरियल्स को, वो हमने पढ़ लिया। दो तरह के प्रोसेस है, ड्राई और वेट, समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब है बर्निंग प्रोसेस। बर्निंग यानी जो हमारा रॉ मटेरियल बना, हमने डायग्राम में देखा था ना कि रॉ मटेरियल को हमने क्लिंकर में डाला था बर्न होने के लिए, तो यही बर्निंग प्रोसेस को ही तो एक्सप्लेन करना है अब। तो किस तरह से एक्सप्लेन करना है देख लेते हैं। In this process kiln rotatory are used. It is a long steel cylinder with two to three diameter, ठीक है। पहले ही बता देते हैं ये क्या है, स्टील का सिलेंडर है, लेकिन इसके अंदर ब्रिक्स का कवर लगा होता है, ईंटों की कवर लगी होती है, ठीक है। इसका जो डायमीटर होता है वो टू टू थ्री मीटर का होता है और इसकी जो लेंथ होती है सिक्सटी टू नाइन्टी मीटर की होती है। It is lined by refractory bricks, तो ये ब्रिक्स के कवर इस पे लगी होती है अंदर से। The, the rotatory kilns are fixed at angle of five to six degree toward the exit. तो रोटेटरी क्लीन क्या होती है, फाइव टू सिक्स डिग्री एंगल पे फिट होती है एग्जिट की तरफ, ठीक है।
तो रोटेटरी क्लीन समझ में आ गया, रोटेटरी क्लीन क्या होता है, हमने डायग्राम में भी देख लिया था। The raw material are introduced throughout the upper end. Raw material को हमने कहाँ से इंट्रोड्यूस किया था, अपर एंड से इंट्रोड्यूस किया था, हमने देखा था, ठीक है, डायग्राम के अंदर। The and passes slowly to the lower end, और धीरे धीरे वो कहाँ पास होते जाती है, तीनों जोन से होती हुई एग्जिट की तरफ पास होते जाती है। The passing speed can control by the slope of और द रोटेशन स्पीड। तो हमने रोटेटर यूज़ किया था क्लिंकर को घुमाने के लिए, तो अगर हमें जल्दी जल्दी प्रोड्यूस करना है तो हम उसकी रोटेटर को स्पीड को बढ़ा देंगे तो वो जल्दी जल्दी पास होने लग जाएगा एग्जिट की तरफ। तो rotatory kiln rotate at speed one rotation at in per minute, तो हर मिनट के अंदर एक रोटेशन कंप्लीट करता है rotatory kiln. Then the dry material passes from the different zone, तो वो जो मटेरियल होता है धीरे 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 डिफरेंट जोन से पास होता है। अब तीन जोन हमने देखा था रोटेटरी क्लीन के अंदर, ये क्या था हमारा रोटेटरी क्लीन था, और यहाँ से हम क्या दे रहे थे, फायर दे रहे थे, हीट दे रहे थे, ठीक है। यहाँ पे हमने तीन जोन पढ़े थे कि तीन जोन होते हैं, तो तीन जोन में क्या था, आ, तीनों जोन को हम डिस्कस कर लेते हैं कि इसका टेम्परेचर क्या है, बस यही और ज़्यादा कुछ नहीं है। तो फर्स्ट है drying zone, it is the upper part, सबसे पहला पार्ट है of rotatory kiln. The temperature is about hundred to four hundred degree Celsius, ठीक है, और वाटर गेट इवेपोरेटेड। तो सबसे पहला जोन है, तो इसका जो टेम्परेचर होता है वो हंड्रेड टू फोर हंड्रेड होता है, और वाटर क्या होता है इसके अंदर इवेपोरेटेड हो जाता है। कैल्कनिंग जोन के अंदर क्या होता है, it is the centre part, ये सेंटर पार्ट होता है, और इसका जो टेम्परेचर होता है वो वन थाउजेंड डिग्री सेल्सियस होता है। The limestone of dry mix और वेट स्लरी अंडरगोज डीकम्पोज्ड, तो इसके अंदर क्या होता है, लाइम जो होता है वो डीकम्पोज्ड हो जाता है। सी ए सी ओ थ्री जो होता है वो ब्रेक होकर क्या बनाता है, C A O plus C O two, ठीक है। Burning zone, it is the hottest part of the rotatory, ये सबसे हॉटेस्ट पार्ट होता है। Temperature is about sixteen hundred degree Celsius, इसका जो टेम्परेचर होता है वो सिक्सटीन हंड्रेड डिग्री सेल्सियस होता है, और यही मेन पार्ट है क्योंकि इसके अंदर ही बहुत सारी रिएक्शंस होती हैं। सबसे पहले जो सी ए सी ओ थ्री होता है वो सी ए ओ के अंदर कन्वर्ट हो जाता है, मतलब C A O plus C O two बन जाती है। फिर ये जो ये सी ए ओ क्या है, लाइम है, ये लाइम किसके साथ मिल जाता है, सिलिकेट, सिलिकॉन के साथ मिलके डाई सिलिकेट और ट्राई सिलिकेट बना लेता है। और एल्यूमिनियम भी हमने डाला था, तो ये जो लाइम है वो मिलके क्या बना लेगा, ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट बना लेगा, और साथ ही में ये क्या बनाता है, टेट्रा कैल्शियम एल्यूमिनियो फेरिट भी बना लेता है। तो इसके अंदर ही वेरियस कंपोनेंट्स बन जाते हैं, ठीक है। बर्निंग जोन मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि जो भी हमारा जो रो मिक्स था वो यहाँ पर डीकम्पोज होने लग जाता है, टूटने लग जाता है और वेरियस टाइप के प्रोडक्ट बना लेता है जो कि स्ट्रेंथ बढ़ा देते हैं सीमेंट की, ठीक है। क्या क्या बनता है, सबसे पहले हमने देखा कि सी ए सी ओ थ्री जो है वो टूट जाता है C A O plus C O two. C A O क्या है, लाइम है, और ये लाइम सिलिकेट के साथ मिलकर डाई सिलिकेट बना लेता है, फिर ट्राई सिलिकेट बना लेता है, और हमने एल्यूमिनियम भी डाला था तो उसके साथ मिलकर ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट भी बना लेता है, और लास्ट में क्या बनाता है, टेट्रा कैल्शियम एल्यूमिनियो फेरिट, ठीक है। तो इसके अंदर क्या-क्या बनते हैं, एक तो बनता है सी ए ओ, फिर बनता है ड्राई कैल्शियम सिलिकेट, फिर बनता है ट्राई कैल्शियम सिलिकेट, फिर बनता है टेट्रा सिलिकेट एल्यूमिनोफेरिट। तो लास्ट में जो हमारे पास मिलता है क्लिंकर के अंदर वो यही मेन कंपोनेंट होते हैं, और हम जो आगे वाले टॉपिक में यही डिस्कस करेंगे कि ये किस तरह से सीमेंट की स्ट्रेंथ को बढ़ाते हैं। इन सभी कंपोनेंट के बारे में ही पढ़ना है, बाकी तो ऑलमोस्ट क्लियर है, सब कुछ इजी है, ख़त्म हो चुका है। हमें बस ये चार पढ़ने हैं कि ये चार किस तरह से सीमेंट की स्ट्रेंथ को बढ़ाते हैं। तो हमने डायग्राम पहले ही समझ रखा है, एक बार और डिस्कस कर लूँगा जो अच्छा डायग्राम है उससे। और अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि टेम्परेचर दो डिग्री से कम है तो क्या होगा, एवेपोरेशन ऑफ वाटर, वाटर का जो एक्सेस ऑफ वाटर है वो इवेपोरेटेड हो जाएगा। अगर five degree, five hundred degree Celsius से कम है तो क्या होगा, removal of combined water from clay, तो और भी ज़्यादा जो वाटर कंबाइंड था वो भी इवेपोरेटेड हो जाएगा। 800 डिग्री सेल्सियस से कम होगा तो क्या होगा, decomposition of C A C O three, तो सी ए सी ओ थ्री का डिकम्पोजन हो जाएगा, वो क्या बन जाएगा, लाइम के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा। फिर अगर 900 टू 1100 डिग्री सेल्सियस है तो decomposition of C A C O three completed, तो यहाँ पे decomposition of C O C three complete हो जाएगा, यानी कि पूरी तरह से लाइम हमारे पास आ जाएगा। फिर 1200 टू 1600 डिग्री सेल्सियस पे क्या होगा, फॉर्मेशन ऑफ वेरियस कंपोनेंट, तो हमने पढ़ा ना dry calcium silicate, tri calcium silicate, फिर टेट्रा एल्यूमिनो सिलिकेट जो भी बना था वो सारे कंपोनेंट यहाँ पे बनते हैं 1200 से 1600 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पर, ठीक है। तो बर्निंग समझ में आया, बर्निंग के अंदर तीन जोन बेसिकली है, drying zone, calcining zone and burning zone. Burning zone he most important है क्योंकि यहाँ ही पर सारे जो रॉ मटेरियल है वो डिकम्पोज हो जाते हैं और आ, कम आ, बहुत ही पावरफुल कंपोनेंट बना लेते हैं जो कि सीमेंट की स्ट्रेंथ को बढ़ा देते हैं। फिर ग्राइंडिंग, ग्राइंडिंग के अंदर हम क्या करते हैं, जो भी हमें प्रोडक्ट मिला है बर्निंग के बाद उसको हम अच्छे से ग्राइंड कर लेते हैं और उसके अंदर जिप्सम भी मिला देते हैं। From the rotatory kiln we get clinker. तो रोटेटरी क्लीन से जो बाहर आता है, यहाँ से जो बाहर आया वो क्या है, क्लिंकर है। उस क्लिंकर को हम क्या करते हैं, clinker are carried in ball mills. तो बॉल मिल्स के अंदर डाल के mixed with two to three percent of gypsum, और जिप्सम के साथ इसको मिक्स कर देते हैं और अच्छी तरह से इसको क्रश करके पाउडर में वापस कन्वर्ट कर लेते हैं। फिर क्या होता है, पैकिंग। इसको सेल करने के लिए अलग अलग सोइस पैकेट के अंदर इसको पैक कर दिया जाता है। तो यहाँ पे हमने समझ लिया है कि किस तरह से मैन्युफैक्चर किया जाता है Portland cement, और यही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये सीधा एग्जाम में पूछा जा सकता है। एक बार वापस देख लेते हैं कि रॉ मटेरियल था तो हमने, हमारे पास दो रॉ मटेरियल थे, कलकेरियस और आरजी रिलीज मटेरियल। फिर हमने क्या कर लिया, या फिर तो हमने उनको सेपरेटली क्रश कर लिया मिल बोल में, या फिर वॉश, वॉश्ड इन वॉशिंग मिल्स। तो इसका मतलब क्या है, या फिर तो हमने उनको ड्राई मिक्स कर लिया या फिर तो हमने वेट मिक्स कर लिया। फिर जो भी मिला हमें, हमने उसको अच्छे से ग्राइंड इन मिल बोल्स, जो भी मिक्सचर है उसको अच्छे से मिक्स करना बहुत ज़रूरी है। तो बोल मिल्स के अंदर इनको डाल के अच्छे से मिक्स कर लिया जाता है। तो फिर हमें क्या मिलेगा, या फिर तो स्लरी मिलेगी या फिर ड्राई मिक्स मिलेगा, ठीक है। अब इसको हम क्या कर देंगे, टैंक के अंदर या फिर सोइल्स के अंदर हम इसको स्टोर करके रखते हैं। फिर हमें जब सीमेंट बनाना होगा तब हम इसको रोटेटरी क्लीन के अंदर डालते हैं। रोटेटरी क्लीन के अंदर क्या होता है, कोल यूज़ होता है एज अ फ्यूल। फ्यूल के रूप में कोल को यूज़ करके हीट प्रोड्यूस करते हैं। फिर रोटेटरी क्लीन के अंदर हमारा जो स्लरी था उसको हम डाल देते हैं। फिर ये किसके अंदर कन्वर्ट हो जाता है, क्लिंकर। लास्ट में जो रोटेटरी क्लीन से बाहर निकलता है वो क्या बनता है, क्लिंकर। इसके अंदर क्या क्या होता है, सी टू एस होता है, C three, C three S होता है, ठीक है। और भी राइटिंग बहुत गंदी आ रही है तो मैंने लिखना इग्नोर कर रहा हूँ, तो आप भी मुझे इग्नोर करिएगा, ठीक है। फिर हम क्या करते हैं, क्लिंकर को ग्राइंडिंग बोल मिल्स में डालते हैं और उसके अंदर जिप्सम ऐड करते हैं। फिर हमको क्या मिल जाता है, सीमेंट मिल जाता है। फिर हम उसको क्या कर लेते हैं, पैक कर लेते हैं। फिर उसको हम क्या कर लेते हैं, फिर सप्लाई कर लेते हैं। सप्लाई के बाद हम उससे घर बनाते हैं, जो भी बनाना होता है बनाते हैं, ठीक है। Okay, diagram I don't think कि डिस्कस करने की ज़रूरत है। वही बात है कि फ्यूल है, बर्न किया, हीट प्रोड्यूस हुई, यहाँ से स्लरी डाल रहे हैं, अलग अलग जोन से गुजरी स्लरी, और लास्ट में हमें क्या मिल गया, क्लिंकर मिल गया। यही इसको हमने ठंडा किया, बोल मिल में डाल के जिप्सम मिला दिया, फिर उसको पैक कर लिया। तो बस अब थोड़े बहुत टॉपिक और डिस्कस करने हैं, उसके बाद ये चैप्टर फिनिश्ड, ठीक है।
अब है यहाँ पे थोड़ा सा मतलब याद करने में डिफ़िकल्ट होने वाला पार्ट अब आया है कि जो भी प्रोडक्ट बने थे, हम प्रोडक्ट बने थे ना, सी टू एस बना था, सी थ्री एस बना था, सी फोर ए एफ बना था, तो वो क्या है, वो क्या स्ट्रेंथ को किस तरह से इम्प्रूव करते हैं। तो development of strength of cement in presence of various components, ठीक है। तो ट्राई कैल्शियम सिलिकेट क्या करता है, सी थ्री एस बना था तो वो क्या करता है, it constitute about forty five percent, it used in developing early strength. तो सीमेंट को अर्ली स्ट्रेंथ कौन प्रोवाइड करवाता है, ट्राई कैल्शियम सिलिकेट, और 45% तक सीमेंट के अंदर यही होता है। फिर आता है di calcium silicate, C two S बना था ना, सी टू एस, तो वो क्या करता है, it constitute about 25%, तो ये 25% होता है सीमेंट के अंदर। It is used for progressive increase in strength. तो ये धीरे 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 मतलब वो ये क्या क्वालिटी प्रोवाइड करवाता है कि धीरे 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 सीमेंट अपनी जो स्ट्रेंथ है वो बढ़ाता जाए, है ना। फिर ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट, तो ये क्या करता है, it constitute about ten percent, ten percent तक होता है, used in for initial setting and crack due to volume change. तो इनिशियल setting में हेल्प करता है और क्रैक से प्रिवेंट करता है। टेट्रा कैल्शियम एल्यूमिनियोफेरिट जो हमारे पास बना था ना, A four C four A F, वो क्या करता है, it constitute about ten percent, ten percent तक होता है ये। Does not cause any effect in the strength of cement. तो स्ट्रेंथ पे कोई इफेक्ट नहीं डालता है, अदर टाइप की क्वालिटी प्रोवाइड करवाता है, जैसे कि साउंडनेस और कलर, हार्डनिंग प्रोसेस को इंक्रीज करना एक्सेट्रा, ठीक है। ओके, तो समझ में आ गया जो वेरियस कंपोनेंट बने थे क्लिंकर के अंदर वो क्या क्या करते हैं, आगे समझ में आए। बहुत ही रेयर चांसेस पूछने के, लेकिन पूछ भी ले तो भी बहुत ईजी है, आप बता सकते हैं। अब आता है main important topic, setting and hardening of Portland cement. तो Portland cement हमने बना लिया, अब इसको यूज़ भी कर लिया हमने, तो यूज़ करने के बाद ये धीरे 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 किस तरह से इम्प्रूव होते जाते हैं, किस तरह से ये हार्ड होते जाते हैं, setting क्या है, हार्डनिंग क्या है, ये हमें डिस्कस करना है। When water is mixed with cement is known as setting and developing strength in it is known as hardening. जब हम वाटर मिक्स करते हैं सीमेंट के अंदर तो उसे हम क्या बोलते हैं, setting. जब वो गीला होता है थोड़ा थोड़ा उसे हम क्या बोलते हैं, setting. फिर जब धीरे धीरे वो स्ट्रेंथ डेवलप करने लग जाता है तो उस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, hardening. Setting is occur due to the formation of gel which adhere sand and stone etcetera. तो setting, अ, कब होता है, जब जेल फॉर्म हो जाता है। अब आपने देखा होगा सीमेंट में जब और मिक्स करते हैं वाटर को तो जेल टाइप स्ट्रक्चर, मतलब बिल्कुल एक लूजी सा चिपचिपा सा पदार्थ बन जाता है, उसके अंदर एडहेरिंग प्रॉपर्टीज होती है जो बाइंड करने की क्षमता रखता है, सैंड, स्टोन एक्सेट्रा, ठीक है। Hardening is due to the formation of crystal. तो जब ये जेल क्रिस्टल के अंदर कन्वर्ट होने लग जाते हैं तो इसी को हम क्या बोलते हैं, hardening process. The whole process continue for about twenty days and various components like C three A, C three S, C four A F, C two S etcetera are formed. The hardening process may be continued for year in hydration is continued. तो इसका मतलब क्या है, ये जो setting हार्डनिंग का प्रोसेस है एटलीस्ट ट्वेंटी डेज तो चलता ही है, लेकिन अगर इसको पानी मिलता रहे, सीमेंट को पानी मिलता रहे, अगर हम आप पानी का छिड़काव करते रहें तो ये हार्डनिंग प्रोसेस सालों भर के लिए चल सकता है, ठीक है। इसलिए घर बनाने के बाद कई दिनों तक हम उसको पानी प्रोवाइड करवाते हैं दीवारों को, ताकि अच्छे से सेट हो जाए, हार्ड हो जाए और स्ट्रॉन्ग हो जाए सीमेंट हमारा। अब the setting and hardening is occur in three stage. तो थ्री स्टेज के अंदर setting and हार्डनिंग होती है, initial setting, final setting and hardening. तो तीनों क्या होते हैं देख लेते हैं हम। इनिशियल setting के अंदर क्या होता है, when cement is mixed with water the hydrolysis process do not take place, ठीक है। तो जब हम पानी मिलाते हैं तो शुरुआत में ही हाइड्रोलिसिस प्रोसेस स्टार्ट नहीं होता। हाइड्रोलिसिस प्रोसेस यानी कि वाटर ऐड होना, और जो कंपोनेंट है वो उनके जो बॉन्ड है वो धीरे धीरे क्रैक होने लग जाते हैं और अलग कंपोनेंट बनाते हैं। तो ये जो प्रोसेस है वो डालते ही स्टार्ट नहीं होता है, ठीक है, थोड़े समय बाद स्टार्ट होता है। So we can mould the plastic mixture in any form. तो हम इस जो प्लास्टिक मिक्सचर होता है उसको एनी फॉर्म में हम मोल्ड कर सकते हैं, जैसे मर्जी उस तरह से हम इसको लगा सकते हैं। But with time gelification take place, लेकिन धीरे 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 क्या होता है, हाइड्रोलाइसिस प्रोसेस बनता होता चला जाता है, यानी कि वाटर ऐड करने से वेरियस टाइप के बॉन्ड टूटते हैं, अलग तरह के कंपोनेंट बनने लग जाते हैं। तो धीरे धीरे वो जेल के अंदर कन्वर्ट होता है, फिर वो जेल धीरे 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 क्या होता है, सेट होने लग जाता है। Further it is not disturb until it attained certain stiffness. The standard needle may be penetrate to certain depth. तो इनिशियल setting में क्या होता है कि फर्स्ट तो फर्स्ट इनिशियली इसको किसी भी तरह से मोल्ड कर सकते हैं, लेकिन धीरे धीरे ये क्या जेल के अंदर कन्वर्ट होने लग जाता है, फिर हम उसको टच नहीं करते हैं, ठीक है। लेकिन अगर हम इसमें स्टैंडर्ड नीडल को पिन करें तो अभी भी वो स्टैंडर्ड नीडल उसके अंदर पिन हो सकती है सीमेंट के अंदर। तो ये इनिशियल setting है। इनिशियल setting कब तक है, जब तक स्टैंडर्ड नीडल उसके अंदर जा पा रही है, पिन हो पा रही है, पेनिट्रेट कर पा रही है, तब तक वो क्या है, इनिशियल setting है, है ना। फाइनल सेट के अंदर क्या होगा, अब अभी क्या है, निडल नहीं जा पा रही थी, निडल जा पा रही थी, फाइनल सेट के अंदर क्या होगा, निडल नहीं जा पाएगी, लेकिन अभी भी वो पूरी तरह से स्ट्रॉन्ग नहीं होगा हमारा cement. After one hour the mixture attained such stiffness, तो कुछ कड़क हो जाता है हमारा जो मिक्सचर है वो कुछ स्टिफनेस अचीव कर लेता है, that it can not be mould further. अब इसको हम फर्दर मोल्ड नहीं कर सकते।
इनिशियल setting के अंदर हम फोल्ड कर, मोल्ड कर सकते थे, थोड़ा जेल बन गया था तो भी मोल्ड कर सकते थे, लेकिन फाइनल सेट के अंदर हम मोल्ड नहीं कर सकते हैं और हमारा जो स्टैंडर्ड नीडल है वो can not, can not penetrate at all, और स्टैंडर्ड जो नीडल है वो उसको पेनेट्रेट नहीं कर पाएगी। अब हार्डनिंग क्या है, है ना, hardening on further reaction hydrolysis it increases. तो धीरे धीरे हाइड्रोलाइसिस प्रोसेस क्या होता है, इंक्रीज होने लग जाता है। जब जब हम उसको पानी देंगे तब तब हाइड्रोलाइसिस प्रोसेस होगा। The strength of cement, the hardening process continue till it kept in moisture. तो हार्डनिंग प्रोसेस कब तक चलता रहेगा, जब तक मॉइस्चर रहेगा, ठीक है। जब जब हम पानी देंगे हाइड्रोलाइसिस प्रोसेस होगा, हाइड्रोलाइसिस प्रोसेस होगा तो धीरे धीरे वो क्या करता जाएगा, अपनी स्ट्रेंथ को बढ़ाता चला जाएगा। एंड may continue for year, और ये लगभग सालों तक चल सकता है। Anyway the rate of hardening is decreases with the time, लेकिन धीरे धीरे समय के साथ हार्डनिंग का जो प्रोसेस है वो धीरे होता चला जाता है, कम होता चला जाता है। The reaction take place are given below. तो वेरियस टाइप की रिएक्शंस होती है हार्डनिंग प्रोसेस के दौरान, तो वो हम देख लेते हैं। आपको इनको याद करने की कोशिश करनी चाहिए, लेकिन आप इनको थोड़ा सा समझ के याद, मतलब आप एक बार इसे पढ़ लेंगे कि हाँ ट्राई कैल्शियम का हाइड्रोलाइजेशन हो गया, तो आपको बस ये याद रखना कि क्या क्या बना, उनको आपको तोड़ के लिख देना है, ठीक है। ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनो है तो इनका हाइड्रोलाइजेशन होगा तो इनको तोड़ के लिख दिया, ठीक है। और इतनी ज़्यादा रिएक्शन तो टीचर्स को भी याद नहीं होगी कि वो चेक करेंगे, तो आप एक तरह से बेसिक आइडिया ले सकते हैं, फिर इनको जस्ट तोड़ दीजिए। आप याद कर लीजिए कि ट्राई कैल्शियम एलिमिनेट का मुझे हाइड्रोलाइजेशन करना है, फिर ट्राई कैल्शियम सिलिकेट का करना है, तो बस उनको आप तोड़ के लिखते रहिए। हीट लिख दीजिए, कहीं पे वाटर लिख दीजिए। अगर प्रॉपर याद नहीं हो रहा और याद हो जाए तब तो बात ही क्या फिर, ठीक है। तो फर्स्ट सबसे पहले क्या होता है, हाइड्रोलाइजेशन ऑफ ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट। तो सबसे पहले जो हाइड्रोलाइजेशन होता है किसका होता है, ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट का। तो ये हाइड्रोलाइजेशन होता है इसका और ये, ये प्रोडक्ट बना लेता है। फिर किसका हाइड्रोलाइजेशन होता है, टेट्रा कैल्शियम एल्यूमिनियोफेरेट, उसका हाइड्रोलाइजेशन, हाइड्रोलाइजेशन होता है, फिर ये प्रोडक्ट बन जाते हैं। फिर चौबीस घंटे के अंदर ट्राई कैल्शियम सिलिकेट का हाइड्रोलाइजेशन कंप्लीट होता है, ठीक है। मतलब चौबीस घंटे के अंदर ट्राई कैल्शियम सिलिकेट का, अ, हाइड्रोलाइजेशन स्टार्ट होता है और लगभग सेवन डेज के अंदर कंप्लीट होता है, ठीक है। The aluminate gel start crystallizing and hydrolyzation of dicalcium is completed in 7 to 28 days. तो डाई कैल्शियम का जो हाइड्रोलाइजेशन प्रोसेस है वो 7 टू 28 डेज तक चलता है, ठीक है। Even the hydrolyzation of tricalcium silicate also completed, जबकि ट्राई कैल्शियम सिलिकेट का कंप्लीट हो जाता है, लेकिन डाई कैल्शियम सिलिकेट का जो हाइड्रोलाइजेशन प्रोसेस है वो Seven to twenty eight days तक चलता रहता है। The addition of gypsum increases the setting time, तो जिप्सम ऐड करने से क्या होता है, उसका setting टाइम बढ़ जाता है। The reaction take place during the setting and hardening of exothermic in nature. Therefore, the lots of heat release increase the volume of surface. तो बहुत मात्रा में हीट प्रोड्यूस होती है हाइड्रो हार्डनिंग प्रोसेस के दौरान, तो इसी इसी वजह से क्या वॉल्यूम भी बढ़ जाता है। Hydrated cement disassociated and heating by destroying the bond which held the mass together, thus the removal of heat produced is necessary. ठीक है, तो जो भी हीट प्रोड्यूस होती है हार्डनिंग प्रोसेस के दौरान उसको बाहर निकालना मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि ये जो सीमेंट है उनके वेरियस कंपोनेंट के बॉन्ड को कमज़ोर कर सकते हैं, जिसकी वजह से जो सीमेंट है वो कमज़ोर हो सकता है हार्डनिंग के बाद। ठीक है, तो इसलिए रिमूवल ऑफ हीट भी इम्पोर्टेंट है। फिर अब हम लास्ट पेज पे आ चुके हैं। सबसे पहले तो मुबारक हो आपको कि यहाँ तक का सफ़र आपने हमारे साथ तय कर लिया है, तो लाइक कर देना, है ना। ठीक है, If the concrete kept in moisture the hardening process can continue for year. वही बात आ गई, अगर आप इसको मॉइस्चर देते रहोगे तो हार्डनिंग प्रोसेस चलता रहेगा सालों तक। The hardening process decreases as time, तो धीरे धीरे हार्डनिंग प्रोसेस डिक्रीज होते जाता है। The physical change during the setting and hardening are, cement है, सीमेंट में वाटर मिला दिया तो वो प्लास्टिक मास बना देगा, प्लास्टिक मास धीरे धीरे क्या हो जाएगा, जेल के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा, फिर वो क्रिस्टल्स के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा, फिर ये जेल क्या होंगे, स्टेबल हो जाएगी, फिर ये क्रिस्टल क्या हो जाएंगे, स्टेबल क्रिस्टल प्रोडक्ट बना लेंगे जो पूरी तरह से हार्ड सीमेंट है। ठीक है, तो क्या पढ़ा आपने, समझ में आया ना? तो फर्स्ट पेज पे चलते हैं एक बार वापस, फिर देखते हैं कि आपको क्या समझ में आया। इंट्रोडक्शन समझ में आ गया? What is cement, can you answer me? Okay, I think you are right. फिर क्लासिफिकेशन ऑफ सीमेंट, क्या क्या टाइप थे सीमेंट के, ये पढ़ लिए। Portland cement क्या होता है, डेफिनेशन पता है। Chemistry, क्या क्या कंपोनेंट होते हैं, सभी कंपोनेंट क्या काम करते हैं, manufacturing प्रोसेस क्या होती है, मिक्सिंग क्या होता है, बर्निंग क्या होता है, ग्राइंडिंग क्या होता है, पैकिंग क्या होता है, सब कुछ समझ में आया है ना? तो बताओ कमेंट करके। Development of strength of cement, किस तरह से सीमेंट का जो स्ट्रेंथ है वो डिपेंड करता है वेरियस कंपोनेंट के ऊपर। setting and hardening process, तो किस तरह से सेटिंग और हार्डनिंग होती है सीमेंट की, कितने दिनों तक चलता है। तो ये सब जो मैंने बोला था वो हमने डिस्कस कर लिया है। तो अगर आपको इस वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा हो तो अपने फ्रेंड्स के साथ लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिए, इसी से हमारी हेल्प हो जाएगी। और बताइए कि आपको और क्या पढ़ना है कमेंट में, कभी करते नहीं हूँ।